नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Maa Ki Rasoi में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं ड्राई फ्रूट्स मिल्क शेक। तो गर्मियों में ड्राई फ्रूट्स मिल्क शेक पीने के बाद आपको ठंडक भी मिलेगी और ताकत भी मिलेगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स लेंगे। तो यहाँ पर मैंने मखाने, अखरोट, किशमिश, काजू, पिस्ता, बादाम और डेट्स लिए हैं। तो डेट्स के जो गुठलियाँ हैं वो हमने निकाल दी हैं और सारे ड्राई फ्रूट्स को किसी बर्तन के अंदर डाल देंगे और इसके अंदर हम ठंडा दूध डालेंगे और इसको करीब एक घंटे के लिए भीगने के लिए रख देंगे, क्योंकि जो भी ड्राई फ्रूट्स हैं वो गर्म होते हैं। तो अगर इनको भिगो करके खाया जाए तो इनकी जो तासीर है वो ठंडी हो जाती है। तो इसलिए कम से कम इसको एक घंटे भिगो करके रखेंगे और थोड़ा सा इसमें केसर डालेंगे। और अगर आपके पास टाइम है तो आप पूरी रात भर के लिए इसे भिगो करके रख सकते हैं। तो इनको भिगो करके खाना बहुत ही फ़ायदेमंद होता है गर्मियों में। तो देखिए अभी जो ड्राई फ्रूट्स हैं उनको करीब एक से डेढ़ घंटा हो गया है। तो जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो अच्छी तरीके से गल गए हैं। तो अभी इनको अच्छे से मिक्स करके देखेंगे गले हैं या नहीं। तो देखिए ड्राई फ्रूट्स गल चुके हैं, तो मखाना भी एकदम गल गया है। तो अभी इनका हम एकदम बारीक पेस्ट बना करके तैयार करेंगे। तो जो ड्राई फ्रूट्स हैं उनको मिक्सी के जार में डालेंगे और इसका एकदम बारीक सा पेस्ट बना के तैयार करेंगे। तो जो ड्राई फ्रूट्स हैं इनमें हल्का सा मीठापन होता है और जो डेट्स है उससे भी मीठापन आ जाएगा। तो आप चाहें तो इसको बिना चीनी के पी सकते हैं और अगर आपको थोड़ा सा मीठा डालना पसंद है तो आप थोड़ी सी चीनी भी डाल लीजिए और एकदम बारीक पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। और इसमें पीसने के बाद बाकी और दूध ऐड करेंगे। तो दूध हमने यहाँ पर एकदम ठंडा लिया है। मैंने दूध को थोड़ी देर के लिए फ्रीज़र में रख दिया था। अगर आप चाहें तो आइस क्यूब भी डाल सकते हैं, लेकिन आइस क्यूब डालने के बाद जो दूध है वो थोड़ा सा पतला हो जाएगा, तो इसलिए मैंने आइस क्यूब नहीं डाला और दूध को फ्रिज में रख करके एकदम फ्रीज़र में रख के ठंडा कर लिया है। और अभी हम गिलास में डाल करके मिल्क शेक को सर्व करेंगे। तो इस तरह आप आसानी से चुटकियों में ड्राई फ्रूट्स मिल्क शेक बना करके तैयार कर सकते हैं। और ऊपर से थोड़े से काजू, पिस्ता और बादाम से इसकी थोड़ी सी गार्निशिंग कर देंगे। तो देखिए चुटकियों में हमारा ठंडा ठंडा मिल्क शेक बन करके तैयार है। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और आप भी एक बार बनाकर देखिएगा ये कितना टेस्टी बनता है। तो आगे फिर मिलेंगे ऐसी ही किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।